Hi friends, welcome to all और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है गाइस। तो आज का जो टॉपिक है वो रेड लीजन से रिलेटेड है कि जो Oral cavity के अंदर रेड लीजन्स होते हैं वो क्या-क्या होते हैं और इसकी क्या ठीक होने की संभावनाएँ हैं और क्या इसकी सीवियरिटी है, इस टॉपिक पे आज हम लोग बात करेंगे। तो जैसा कि आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि वाइट पैच होते हैं मुंह के अंदर और वो कई बार थिक होते हैं, थिन होते हैं और कई बार वो ठीक भी हो जाते हैं मेडिसिन के एप्लीकेशन से। बट जो रेड लीजन होते हैं वो जल्दी हील नहीं होते हैं। इसका और इससे पेशेंट को क्या होता है कि काफ़ी सीवियरिटी भी होती है, डिफ़िकल्टी होती है ड्यूरिंग ईटिंग, ड्यूरिंग टॉकिंग और जब भी वो मूव करते हैं अपने टंग को तो भी उन्हें प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो ये रेड लीजन होते क्यों हैं? तो बहुत सारे ऐसे बीमारी हैं जिसमें कि रेड लीजन पाए जा सकते हैं। उसमें से जो मोस्ट कॉमन होता है वो है आपका erosive lichen planus. तो जो erosive lichen planus होता है वो कम्प्लीटली रेड होता है और ये हो सकता है कि आपके लेटरल बॉर्डर ऑफ टंग पे मोस्टली ये पाया जाता है, या फिर आप इसे सॉफ्ट पैलेट पे भी देख सकते हैं और कई बार ये डॉर्सम ऑफ the टंग पे भी होता है। तो जो erosive lichen planus है इसकी हीलिंग की क्या संभावनाएं होती हैं, मीन्स क्या ये लीजन हील हो जाता है और अगर ये हील होता है तो इसके चांसेस क्या होते हैं, रिकरेंस क्या होते हैं, रिकरेंस रेट क्या होता है, उस पर भी आज बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि लाइकेन प्लानस क्या होता है। तो तो गाइज़ मैंने पहले भी अपने वीडियो में लाइकेन प्लानस के बारे में बता रखा है और आप चाहें तो वहाँ से जाके भी उस वीडियोस को देख सकते हैं। अब ये erosive type of lichen planus क्या है? तो इरोसिव का मतलब ही होता है इरोजन, मीन्स रेडनेस, मीन्स जो आपका सतह है वो इरोडेड है, वहाँ पे जो प्रोटेक्टिव लेयर है आपके Oral cavity की जो प्रोटेक्टिव ले, लेयर है, सुपरफिशियल लेयर है, वो वहाँ से इरोड हो चुकी है, जिसके लिए आपको वहाँ पे रेडनेस दिख रहा है। मीन्स जो आपका ओरल म्यूकोसा है वो काफ़ी थिन हो चुका है और उसकी सुपरफिशियल लेयर जो है वो आपको रेड इसलिए भी दिखती है क्योंकि जो थिनिंग ऑफ म्यूकोसा के कारण जो डीपर लेयर में जो कनेक्टिव टिश्यू के स्ट्रोमल एरियाज होते हैं, मीन्स वहाँ पे जो ब्लड वेसल्स होते हैं और आपकी म्यूकोसा इतनी थिन हो गई है कि जो नीचे ब्लड वेसल्स हैं वो इजीली ऊपर तक विजिबल होते हैं, मीन्स ये लीजन कम्प्लीटली रेड होता है। तो रेडनेस जो होती है इसको करेक्ट करने के लिए जो लाइकन प्लानस का ट्रीटमेंट है उससे थोड़ा सा इसका ट्रीटमेंट वेरी करता है, क्योंकि इसे ठीक करना एक चैलेंजिंग टास्क होता है और कई बार ये जो है वो स्टेरॉइड के रिस्पॉन्स को भी नहीं, स्टेरॉइड से भी रिस्पॉन्स नहीं करता है। मीन्स अगर पेशेंट को स्टेरॉइड दिया जाता है फिर भी ये लीजन जो है वो हील नहीं हो पाता है। तो ऐसे कंडीशंस में जो बहुत सारा जो हमारा इम्यून सप्रेसिव ड्रग है या फिर आप यूँ कह लीजिए कि इम्यूनोमॉडुलेटर्स यूज करना पड़ता है। तो आजकल जो एक ट्रेंड है उसमें क्या होता है कि एंटी मलेरियल ड्रग जो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन है उसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट इसमें देखा गया है और ये लीजन हील भी हो जाता है। बट इसकी जो रिकरेंस रेट है वो काफ़ी कभी भी पेशेंट को इस आ, फिर से इस प्रॉब्लम से गुजरना पड़ सकता है और ये रिकरेंस रेट हाई है इसका। तो कभी भी ये लीजन जब हील होता है तो आप लोगों को अवेयर होना चाहिए कि ये फिर से हो सकता है। और कई बार बहुत सारे ऑइंटमेंट का भी इस्तेमाल करना पड़ता है कॉम्बिनेशन में, तो इस तरह से इस डिजीज़ को ट्रीट किया जा सकता है। बट इस प्रॉब्लम्स को आपको फॉर the time being ही आप इससे रिजॉल्व मतलब इससे आप छुटकारा पा सकते हैं। फिर से ये रीअकर होगा और ये जो erosive lichen planus है ये सिम्टोमेटिक होता है। मीन्स पेशेंट को बर्निंग सेंसेशन बहुत ज़्यादा होता है, पेशेंट को खाना खाने में तकलीफ़ होती है। तो ये जो erosive lichen planus है ये सीवियर कब होता है, मीन्स इसमें जो है malignant transformation जो रेट होता है वो हाई होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो आपकी म्यूकोसल लेयर है, जो प्रोटेक्टिव लेयर है सुपरफिशियल, वो थिन हो चुकी होती है। तो ये जो थिनिंग ऑफ म्यूकोसा है जिसे हम लोग एट्रोपिक भी कहते हैं, एट्रोपिक एपिथेलियम भी कहते हैं, तो ये थिननेस के कारण क्या होता है कि कोई भी स्टिमुलस इजीली इन्वेड करने के लिए सफिशिएंट होता है नीचे आपके स्ट्रोमल एरियाज तक पहुंचने के लिए, वो इजीली पेनिट्रेट करके वो नीचे की सतह तक डैमेज क्रिएट कर सकता है। तो जो इसमें पोटेंशियल होता है erosive lichen planus का malignant transformation होने का, वो ज़्यादा होता है। और कई बार क्या होता है, कुछ ऐसे Red lesions जो आपको लगेंगे कि ये बिल्कुल रेड है, बट वो erosive lichen planus नहीं होते हैं, मीन्स वो ऑटो इम्यून नहीं होते हैं। तो कई बार जो डिस्प्लास्टिक ल्यूकोप्लेकियाज होते हैं, मीन्स जो erythroplakia जिसमें कि लीजन जो है काफ़ी रेड है और यहाँ पे आपको, यहाँ पे भी आप इसे जज नहीं कर पा रहे हैं कि ये रेड क्यों है। तो कई सारे ऐसे बीमारी हैं जिसमें कि रेड लीजन पाया जा सकता है, जिसमें कि एक chronic ulcerative stomatitis होता है। इसमें भी पेशेंट का जो लीजन है वो बकल म्यूकोसा या टंग पे रेड पाया जा सकता है। तो रेड लीजन को हील होने के लिए एक लंबा ड्यूरेशन चाहिए और कई बार ये कंप्लीट हील नहीं हो सकता है। तो एवरी टू मंथ्स या एवरी थ्री मंथ्स पे आपको फॉलोअप में रहना है कि ये रेड लीजन में कोई डिस्प्लास्टिक चेंज तो नहीं आ रहा है, और अगर कोई डिस्प्लास्टिक चेंज आता है तो उसके लिए आपको एक सीज़न के लिए जाना चाहिए। तो इस लीजन को ऐसे ही छोड़ देने से वो ठीक नहीं हो पाता है। तो सबसे पहली चीज़ है कि उसे हम लोग कंफर्म करें कि वो erosive lichen planus है या फिर erythroplakia है या फिर अल्सरेटिव स्टोमेटाइटिस है। तो ये जो तीन नाम मैंने बताए हैं इसमें से कुछ भी हो सकता है, बट आप इसे वेट एंड वॉच ना करें। मीन्स कई बार क्या होता है कि जैसे कि erythroplakia है तो उसमें क्या है कि अगर आपके जो मार्जिन्स हैं, मीन्स लीजन के जो मार्जिन्स हैं वो हार्डर होते हैं। तो ये हार्डर इसलिए होते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है इंड्यूरेटेड बॉर्डर्स इसलिए बन जाते हैं क्योंकि यहाँ पर जो डिस्प्लेजिया का फीचर है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो चुका होता है और जो कि रिवर्सिबल नहीं हो सकता है। तो ऐसे केसेस में जो erythroplakia होते हैं जिसमें कि लीजन जो है वो ठीक नहीं हो रहा है, काफ़ी लंबे समय से पेशेंट का बना हुआ है, प्लस इसके बॉर्डर भी जो है वो इंड्यूरेटेड है, मीन्स जो बॉर्डर है वो हार्डर है। तो यहाँ पे ये हाईली डिस्प्लास्टिक कैरेक्टर को शो करता है। तो इसके लिए भी बायोप्सी होनी चाहिए और बायोप्सी मैंडेटरी होता है। और अगर erythroplakia आपका डायग्नोस हो रहा है तो उसके लिए कंप्लीट एक्सीजन के लिए पेशेंट को जाना पड़ता है। तो इसे आ, हम लोग वेट एंड वॉच नहीं कर सकते हैं कि ये लीजन खुद से हील हो जाए। और जब आप ऐसे लीजन्स को छोड़ देंगे तो फिर कई बार क्या होता है, आपके लिम्फ नोड इन्वॉल्व होते हैं। मीन्स जब आपके जो हेड नेक रीजन में जो भी लिम्फ नोड हैं जो Oral cavity से काफ़ी पास होते हैं, वहाँ पे इन्फेक्शन का कलेक्शन हो जाता है। वहाँ पे जो सेल हैं वहाँ पे मूव करके डिस्प्लास्टिक सेल या यूँ कहें कि मैलिग्नेंट सेल वो मूव करके एक जगह से दूसरे जगह पहुँच जाते हैं। तो बहुत सीवियर डिस्प्लेजिया के साथ जो रेड लीजन है उसे हम लोग वेट एंड वॉच नहीं कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे मैलिग्नेंसी में ट्रांसफॉर्म होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और वो हमारे लिम्फ नोड को इन्वॉल्व कर सकता है, जिसमें कि जो जुगुलो डायगेस्ट्रिक लिम्फ नोड है हमारा वो काफ़ी नियर वाइज होता है और उसे इन्फेक्ट उसे इन्फेक्ट करने के लिए जो मैलिग्नेंट सेल्स हैं वो सबसे पहले वहाँ पहुँचते हैं। तो इस तरह से अगर कोई भी रेड लीजन जो हील नहीं हो रहा है तो प्रायोरिटी बेसिस पे उसकी बायोप्सी होनी चाहिए और उसे फाइंड आउट करना चाहिए कि इसमें डिग्री ऑफ डिस्प्लेजिया क्या है और फिर उसे फर्दर ट्रीटमेंट के लिए एडवाइस किया जाता है। तो इस तरह से उम्मीद करती हूँ कि जो आ, आज की जानकारी है रेड लीजन से रिलेटेड जो कि हील नहीं होता है और अगर हील होता भी है तो काफ़ी शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, तो आपको उसके लिए भी फॉलोअप में रहने की आवश्यकता है। और आज का वीडियो उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thank you so much for watching and if you like please share and subscribe my channel. Thank you.